वायू लड़ाई करते हुए पीछे मुड़ा उसे धहर्या की काफी चंता हो रही थी पर जब उसने देखा कि वो दो छोटी लड़किया उसकी वाइफ को किस तरह प्रटेक कर रही है तो ना चाने क्यूं उसका दिल उन दोनों पर भरोसा करने को कर रहा था और वो साथ साल के बच्चों के भरोसे अपनी बीवी को छोड़ चुका था तभी उसने देखा कि पीछे से कोई बड़ा सा चाकू लेकर रावी की तरफ बढ़ रहा है और आल्मोस्ट वो उसके गले पर वार करने वाला था आधे इंच की दूरी तक पहुँचने पर अचानक से वह आदमी अ बहुत करीब था रावी दो कदम दूर हट गई उसी समय वो आदमी जमीन पर गिर गया रावी ने पीछे देखा वायू परिशान नजर से उसे ही देख रहा था उसने कहा आप ठीक है रावी का दिल एक अजीब सी खुशी से मचल रहा था कि उसके पापा ने उसे प्रोटे का रहा है ये देखते ही उसने जल्दी से सिगनल बटन को प्रेस कर दिया जिससे बाहर मौझूद उनके ब्लैक बटरफलाई के गैंग मेंबर्स अलर्ट हो गए और टेरिस की तरफ आने लगे उन्हें उस तरफ भागता देख वायू के बॉडिगार्ड भी वहां जाने लग रहा था कि वहां पर 50 से ज्यादा लोग अभी तक मर चुके हैं और जो लड़ाई कर रहे हैं उनके शरीर पर एक भी खरोच नहीं थी बॉडिगार्ड और ब्लैक बटरफलाई गैंग के मेंबर्स जल्दी से वहां गए और उनमें शामिल हो गए उन लोगों के वहां आ पर उसे इस तरह खून में सना देख उसकी आँखे गुसे से जल रही थी उसने बिना पीछे मुड़े कहा जो जिन्दा है उससे पता करो सुल्दान ने पीछे मुड़कर लाशों को देखा और चेक करने लगा कि किसकी सासें चल रही हैं उसे एक आदमी दिखा जो अभी भ खून बह रहा था उसने नामे करतन हिलाई सुल्दान ने अपने हाथ में पकड़ी कन को उसके पैरों के पास रखा और तेजी से एक गोली चल रही आदमी दर्द से चल लाने लगा और उसने कहा ग्रूप टॉप गैंग वही करन भी एक आदमी को पकड़ कर खड़ा था जि वायू से कहा सर ये फाइट टाइगर गैंग की थी और ये दोनों गैंग साथ मिलकर काम कर रही थी वो आपको निशाना बनाना चाहते थे और उससे पहले ही उनका टार्गेड कलती से मिज्ज धेरिया बन गई थी जैसे ही दोनों की बात खतम हुई वायू और वीरा ने एक जो उन लोगोंने फिर से कोशिश की है एक अच्छा एक्जामपल सेट करो गैंग को मारते समय उनका वीडियो बनाओ और उसे अंडर वर्ल के ब्लाक वेब पेज पर अप्लोट करो ये लिख कर कि उन्होंने किसके साथ गलत करने की कोशिश की है और उनकी सजा क्या रही बा बाद उस कमरे का दरवासा खुला और अंदर से तीन लोग बाहर आए जिसे देखकर तीनों लड़कों की आँखें बड़ी-बड़ी हो गई और वायू का मुदो खुला का खुला ही रह गया धहरिया रावी और वीरा ने सेम कलर की फ्रॉक पहनी थी जो उनके पैरो तक था फ्रॉक के एक तरफ बड़ा सा लेवेंडर कलर का फ्लावर बना था और उसकी साइट से छोटी-छोटी पत्तियां एक खुबसूरत शेप में नीचे से कमर तक बढ़ रही थी कमर के पास एक ग्रीन कलर का बेल्ट बना हुआ था जिस पर छोटे-छोटे मोती लगे थे नीचे से फ्रॉक पूरा डाक पुर्पल कलर में था और थोड़ा-थोड़ा शाइन कर रहा था तीनों गर्ल्स खुबसूरत परिया लग रही थी ये ड्रेस सेट धहरिया ने ही डिजाइन किया था जो मम्मा डॉर्टर सेट के नाम से था टेरस पर हुए हाथ से के कारण सब के कपड़े बुरी तरह खून से संचुके थे रावी और वीरा ने वाइट कलर की शिर्ट पहनी थी जो लाल रंग में बदल गई थी छोटे बच्चों के शरीर पर खून से भरे कपड़े देखकर धहरिया को बहुत बुरा लग रहा था इसलिए वह जल्दी से एट फ्लोर पर जाकर एक सेट लेकर आ गई थी पर गलती से वो थ्री सेट वाला पीस उठा ले आई थी जब वो उन्हें वापस रखने जा रही थी तो वायू ने उसे भी वो पहनने को कह दिया था क्योंकि धहरिया के कपड़ों पर भी खून लग चुका था वायू ने सुल्तान करन को भी कपड़े दे दिये थे और खुद भी चेंज कर चुका था तीनों लड़के एक अवाज से होश में आए जो काफी कठोर थी वीरा ने कहा क्या हम लोग भूत है जो आप सब आखे फारे हमें देख रहे हैं तीनों लड़के सक पका गए और इधर उधर देखने लगे धहरिया ने रावी और वीरा का हाथ पकड़ा और उन्हें सोफे पर बिठा कर गहा शाम होने वाली है हमने आपके लिए कुछ खाने को मंगवाया है रावी ने एक्साइट होकर गहा क्या उसमें चॉकलेट मिल्क शेक है? उसके कहने के तरीके और उसके कहिश शब्दों को सुनकर एक पल के लिए धहरिया हैरान हो गई वीरा ने जल्दी से रावी के हाथ को दबाया और कहा इसे चॉकलेट मिल्क शेक बहुत पसंद है आप उसकी बात का बुरा बन पानी है धहरिया मुस्कुराई उसे उन दोनों लड़कियों से एक अजीब सा लगाओ महसूस हो रहा था थोड़ी देर बाद टेबल पर काफी सारी खाने की चीज़े रखी थी और सब शांती से खाना खा रहे थे उस शांती को छोड़कर रावी अपने ही मस्द एक हाथ में बड़ा चॉकलेट मिल्क शेक का ग्लास पकड़े दूसरे हाथ से सान्विच खा रही थी उसकी फेस पर थोड़ा चॉकलेट मिल्क शेक लग गया था जिससे वो बहुत क्यूट लग रही थी बायू एक टक रावी को देख रहा था उससे अपने दिल में ऐसा मैसूस हो रहा था जैसे उसका एक परिवार है रावी और वीरा को देखकर वह सोच रहा था कि क्या उसके बच्चे होते तो वो भी ऐसे होते ये सब सोचते हुए ज़िए दर्द करने लगा उससे खुझ से कहा मैं तू कभी पिता ही नहीं बन सकता उससे अपनी जिंदगी में कभी बच्चों की जरूरत महसूस नहीं हुई पर अपने सामने बैठी दो लड़कियों को देखा और उसका दिल किसी ऐसे को पानी की इच्चा कर रहा था जो से पापा गए भेरिया कबसे वायू को देख रही थी जिसके चेहरे के भाव बार-बार बदल रही थी उसने वायू के हाथ पर अपना हाथ रखा और गा क्या आपको कुछ परिशान कर रहा है वायू ने नामे करदन हिलाई और उसके कंदे पर हाथ रखते हुए गा तुम्हारे होते हुए कुछ परिशान कैसे कर सकता है वीरा बहुत ध्यान से उन लोगों को अबसर्व कर रही थी जो उनके बाइलोजिकल मदर और फादर थे उसने कहा क्या आप दोनों कपल है? दोनोंने तेजी से वीरा की तरफ देखा और उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि वो छोटी सी बच्ची को क्या जवाब दे बायू को ऐसा नहीं लग रहा था कि उसे उन बच्चों से जूट बोलना चाहिए इसलिए उसने धहरिया को अपनी तरफ खीचा और कहा ये मेरी वाइफ है शब किसी फिसफोर्ट की तरह थे उस शांत महौल में अचानक से कुछ तूटने की आवाज आई थी सब ने वहाँ देखा रावी के हाथ से उसका मिलकशेक का गलाज गर चुका था और जमीन पर पड़ा था उस लड़की की आखे बड़ी हो चुकी थी और वो हैरानी से उन दोनों को देख रही थी वीरा भी काफी ज्यादा शौक थी और उसका फेस हमेशा की था एक्स्प्रेशन लेस था रावी उटकर खड़ी होई और उसने वायू और धेरिया के पास जाकर उनके हाथों को पकड़ कर गहा या आप दोनों सच में मारिड है या हमें बच्चा समझ कर जूट बोल रहे है धेरिया ने उसके चेहरे पर लगे शेक को साफ करते हुए कहा ये सच है, हम इनकी पतनी है बात सर्फ इतनी है कि ये बात बाहर कोई नहीं जानता धेरिया को इस तरह अपना नाम खुच से जोड़ता देख वायू काफी खुच था राफी काफी ज्यादा एक्साइटेड थी उसने जम करते हुए कहा आप दोनोंने शादी कर दी मतलब अब हमें इसके आगे वो कुछ कहती कि एक छोटे से हाथ ने उसे अपनी तरफ खीच लिया वो मुड़ी और उसे अपनी बहन का गुस्से से भरा डरावना चेरा दिखा जिसे देखकर वो चुप हो गई वीरा ने सामने देखा और कहा इसकी तरफ से माफी चाहती हूँ इसने फर्ष गंदा कर दिया वायू ने सिर खिलाया और कहा कोई बात नहीं करन इसे साफ करवाओ करन ने तुरंद एक बेल प्रेस कर दी थोड़ी देर बाद कुछ क्लीनर ने आकर वहां का सारा खाना हटा दिया और फर्ष भी साफ कर दी धेरिया ने रावी और वीरा से कहा आपके ममी पापा कहा है और क्या वो जानते हैं कि आप क्या करती हैं दोनों लड़किया जो थोड़ी शौक और एक्साइप्मेंट में अपने ममी पापा को देख रही थी अचानक उनका चेहरा सफेद पढ़ गया रावी ने कसकर वीरा को पकड़ा हुआ था वीरा ने उसके हाथ पर थोड़ा दबाव बनाया और कहा उन्हें नहीं बता करन वायू धेरिया चौक कर उन्हें देख रहे थी वीरा ने आगे कहा कुछ मजबूरियां है जिनके कारण वो अभी सच नहीं जान सकते हमारा काम उनकी प्रोटेक्शन के लिए है जब तक सब ठीक नहीं हो जाता हम नहीं बता सकते धेरिया ने उदास चेहरा बना कर गा क्या आप अपने पैरेंट से जूट बोलती है हमें नहीं लगता ये सही है अगर आप उन्हें बताएंगे तो वह आपकी परिशानी समझेंगे और आपका साथ देंगे आप अभी भी बच्चे हैं आपको नहीं आपके माता पिता को आपको प्रटेक्श करना चाहिए रावी और वीरा का दल अजीब से दर्द के साथ धड़क रहा था उनका मन कर रहा था कि अभी जाकर अपनी मम्मी को गले लगाए और कहें कि वो उनकी बेचिया है और वो सब उनसे ही चुपा रही है पर उन दोनों ने अपने मन के एमोशन्स को कंट्रोल करते हुए दोनों ने नाम इस सिरह ला दिया और कहा हर चीज़ का सही वक्त होता है धैर्या ने उनके परसनल मैटर में ज्यादा बोलना सही नहीं समझा वायू ने कहा वैसे आप दोनों का असली नाम क्या है मैं चाहती हूँ कि उन्हें इस फैशन मेगा में बुलाया जाए और उनके लिए स्पेशल अरेंजमेंट किये जाए जब उनके दोस्त वहाँ पर परफॉर्म करें तो वो उन्हें शियर कर सकें वहाँ खड़ा और बैठा हर एक इनसान उसके इस सुझाफ से काफी खुश था और सब जल्दी एगरी हो गए रावी और वीरा ने खड़े होते हुए कहा तो अब हमें चलना चाहिए उन्होंने कुछ कदम आगे भढ़ा ही थे एक बड़ी सी काली परचाई उन दोनों पर कूट गई सब आँखे बड़ी-बड़ी करके उन्हें देख रहे थे वाईू तेजी से आगे आया पर रोकने की बचाए वो स्टेचों की तरह वही खड़ा रहा सब ने जमीन की तरफ देखा दोनों बच्चियों के उपर बढ़ा सा काला चीता था और वो उनके फेस को चाट रहा था और अपने सिर को उनके सीने पर रब कर रहा था रावी खिल खिला कर हस रही थी जबकि वीरा अपने चेहरे पर शांत भाव लिये उसके सिर पर हाथ फिर रही थी वीरा ने कहा दूर हटो काला जीता जैसे उसकी बात सुनने का ही इंतजार कर रहा था वो दूर हुआ और अपने पंजो के बल बैटकर अपनी चमकती हुई आँखों से उने देखने लगा धहरिया जल्दी से वहाँ आ गई और उसने दोनों को खड़ा करके कहा क्या आप तोनों ठीक है? आपको लगी तो नहीं? उसने काल की तरफ देखा और कहा काल ये क्या हरकत है? काल ने जैसे ही धहरिया को देखा उसका excitement लेवल भड़ गया वो उनके आसपास गोल-गोल चक्कर लगा रहा था उसकी पूच बार-बार हिल रही थी और उसकी पीली आंखे बहुत चमक रही थी उसने तीनों कोई फ्रॉक के हिस्से को अपने मुँ में दबाया और उन्हें खीचते हुए सोफे पर ले गया तीनों हार कर उसके साथ वहां से चले गए और सोफे पर बैट गए सोफे के पास चोट असा टेबल रखा था जिसे काल घूर कर देख रहा था बायू ने जैसे ही काल के उस रियाक्शन को देखा उसने पीछे खड़े करन से कहा इसे हटाओ करन ने हां में गर्दन हिलाई और उसने वहां रखा कॉफी टेबल हटा दिया काल कूद कर फर्श के कारपेर पर लेट गया फिर वो गोल गोल घूम रहा था रावी अपनी चमकती हुई आँखों से उसे देख रही थी उसने कहा काल तुम कैसे हो धैरिया वायू और करन ने हिरानी से रावी की तरफ देखा बायू ने कहा क्या आप इसे जानती है वह पहले से ही काफी शौक में था कि उसका काला चीता दो छोटी बच्चियों के साथ खेल रहा था जबकि वो उसके अलावा सिर्फ धैरिया के पास ही पहली बार गया था उसे इंसानों से कॉंटेक्ट बनाना बिल्कुल पसंद नहीं था वो उनसे तभी कॉंटेक्ट बनाथा था जब उसे उन लोगों को मारना होता था और इस समय वो छोटे पपी की तरह दो छोटी लड़कियों से लिप्टा हुआ था रावी ने हा में गर्दन हिलाई और कहा हम जैसे स्कूल में पढ़ते हैं वहाँ की ट्रिप अक्टिविटी के दौरान हम काल से मिले थे बायू कुछ याद करने लगा तभी उसे याद आया कि एक बार काल एक स्कूल ट्रिप में बच्चों के पास पहुँच गया था उसने सोचा हो सकता है ये दोनों उसी ग्रूप में से हो उसने अपना सिर जुका कर काले चीते को देखा जो अपना सिर धहरिया के पेरों पर रखकर अपनी आखे उठा कर उसे देख रहा था वो इस समय इतना मासूम लग रहा था जैसे वो छोटी सी बिल्ली हो बहरिया प्यार से उसके सिर पर हात फिर रही थी काल के दोनों पंजे आजू-बाजू बैठी लड़की उपर थे जैसे वह उन तीनों को वहां से जाने ना देना चाहता हो पता नहीं क्यों पर काल का इस तरह उन तीनों पर हग जमाना वायू को अच्छा नहीं लग रहा था उसे काल से बहुत जलन हो रही थी उसे ऐसा लग रहा था कि वो तीनों सिर्फ उसके पास होनी चाहिए और उन्हें हग उसे ही करना चाहिए वायू ने सकत आवास में कहा तुम यहाँ क्या कर रहे हो काल ने अपना सर गुमाया और घूर कर वायू को देखने लगा कुछ बल तक वायू को घूरने के बाद उसने वापस अपना चहरा भेरिया की दरव कुमा लिया रावी ने उसके सर पर हाथ फेरा और कहा तो तुम मिस्टर वायू से घुसाओ उसने अपना सर उठा कर वायू को देखा और कहा ये आपका बैठ है, ये सच में बहुत अच्छा है आपको पता है, जब मैं इससे उस जंगल में मिली थी तो मैं इसे वापस ले जाना चाहती थी पर कुछ लोग इसे अपने साथ ले गए उसने इतना कहा ही था कि राका दोड़ते होए वहाँ आया उसने जल्दी से अपना सर छुकाया और कहा सर, काल ने तीन दिन से कुछ नहीं खाया और वो पूरे जंगल में जानवरों को मारने के लिए दोड़ रहा था वो काफी घुसे में है शब्दों के खतम होते ही उसकी नजर काल पर गई जो जमीन पढ़ ले था था और अपना एक पंजा गोल गोल खुमा कर छोटी बिल्ली जैसी आक्टिंग कर रहा था ये देखकर उसकी आँखे बड़ी बड़ी हो गई तब ही उसकी नजर सोफे पर बैठी सुन्दर लड़की उपर गई उसने सोचा क्या काल सिर्फ सुन्दर लड़कीों को देखकर ही ऐसी हरकते करता है तब ही उसे ध्यान आया खमरे में लड़किया है जहां तक वायू की बात थी उसके कैबिन में आना किसी को अलाउड नहीं था जब तक वायू परमिशन ना दे वायू ने बिना किसी भाव के राकवा को देखा और सक्ती से कहा तो तुम इसे यहां ले आये राका ने डरते हुए का सर आपने मुझे यहां बुलाया था पर फोन पर आपकी अवास सुनकर काल मेरे पीचे ही पढ़ गया था मुझे इसे मचपूरी में यहां लाना पड़ा वायू ने गहरी सास ले उसका पैट अब बहुत जिद्धी होता जा रहा था उसने मुड कर वापस सोफे की तरफ देखा और काल की तरफ भढ़ गया जब काल ने देखा कि वायू उसके पास आ रहा है तो वो जल्दी से उटकर बैठा और घूर कर वायू को देखने लगा वायू अपने घुटनों के बल बैठकर अपना एक हाथ आगे करके उसने कहा अच्छा अब तुम नाराज क्यों हो काल ने पंचा उठाया और वायू का हाथ जटक कर अपना मुँ दूसरी तरफ कर लिया इसके बाद उसने अपनी नाक से थोड़ी अवाज निकाली जैसे वह बहुत ज्यादा घुस्सा हो राका जो पीछे ही खड़ा था उसने कहा आप काफी दिन से इससे मिलने नहीं आए जबसे हम सोम ठाकुर की हवेली से वापस आये हैं तब से आप इससे नहीं मिले वाईू ने खड़े होकर पीछे मुरते होई कहा अच्छा तो ठीक है अब काल को मुझसे मिलना ही नहीं है तो मैं यहांसे चला जाता हूँ यह कहकर वो अपने डेस्क की तरफ भड़ गया और लैपटाप आउन करके बैठ गया उसने तिर्ची नजरे करके देखा पर उसका पैट उसे भूल चुका था और खुबसूरत लड़कियों के साथ खेल रहा था वाईू को बहुत जलन हो रही थी काल उसका पहला पैट था जिसे उसने बच्पन से बाला था और वही उसके साथ ऐसा कर रहा था उन अच्छी भावनाव को नहीं आने देना चाहती थी पर जब वो चारो एक साथ थे तो वो उन सारी बातों को सोचने से खुद को रोक नहीं पा रही थी ना जाने क्यों पर वाईू को उसकी मन की बात समझ आ गई थी उसने वीरा को उठा कर अपनी गोद में बिठा लिया वीरा का शरीर पत्थर की तरह कटोर हो गया उसने एकसेप्ट नहीं किया था कि वाईू ऐसा कुछ करेगा पर उसने जरा सा भी हिलने की हिम्मत नहीं की जैसे वो सब एक सपने की तरह तूटकर बिखर जाएगा वाईू ने अपने लंबे हातों को आगे किया और लैप्टॉप में कुछ टाइप करने लगा थोड़ी देर में स्क्रीन पर कुछ डॉक्यूमेंट लिखने लगे और कुछ ग्राफ भी उसने कहा मुझे भी आपको कुछ बताना है देखिए हमारे सबसे प्रोड़क्ट लॉंच के बाद लगबग 40% प्रॉफिट हमें दो दिन में मिल जाएगा कुछ कंपनी हमारे साथ उनकी एड़टाइजमेंट को जोड़ना चाहती है इसलिए उन्होंने कॉंट्रेक्ट भीज़े है आप इन में से चुनकर बता सकती है कि कौन सा प्रोड़क्ट हमें लॉंचिंग के समय एड़टाइजिंग में दिखाना चाहिए क्योंकि ये काम हमें बहुत चल्दी करना है वीरा ने खुद को समाला और सुल्तान आखे बड़ी-बड़ी करके उन दोनों को देख रहे थे विश्वास करने की सबसे मुश्किल चीज जो उन्होंने आज तक नहीं देखी थी उनके सामने था पहला वायू जो हमेशा बच्चों से दूर रहता था और दूसरा वीरा जिसे लोगों से कॉन्टैक बनाने से नफरत थी दोनों ही नेगेटिव लोग एक साथ थे और बिना किसी पर ध्यान दिये अपना काम कर रहे थे धहरिया नहीं जानती थी पर उसे वो नसारा देखकर एक अजीब सी खुशी महसूस हो रही थी काल जो चारू को देख रहा था उसे महसूस हुआ कि उसे एगनूर किया जा रहा है वो जोर से दहाना जस्ते सब का ध्यान उसकी तरफ चला क्या रावी ने अपने फोन से चुपके से वीरा के कुछ से पिक्श्चर्स ले लिए और फिर जमीन पर काल के पास बैठ कर खेलने लगी उसने कहा काल तुम्हें अकेले बोर होता होगा ना? क्या तुम्हारी कोई गर्ल्फरेंड है? काल ने अपना से उठाकर रावी को देखा उसका फेस ऐसा लग रहा था जैसे वह बहुत ज्यादा कन्फ्यूज हो रावी ने अपने फोन में फीमिल टाइगर के फोटोस को सर्ज किया और एक एक करके काल को दिखाने लगी उसने कहा काल स्क्रीम की तरफ देख रहा था और कई सारे फीमिल टाइगर उसके सामने आ रही थी तब ही रावी एक फोटो पर रुखी और उसने कहा इसे देखो ये बहुत स्यादा ब्यूटिफुल है वो टाइगरेस यल्लो कलर की थी जिस पर ब्लाक कलर की काफी सारी लाइन्स बनी थी वो बहुत ज्यादा बड़ी थी और ऐसे पॉस्चर में उसका फोटो खीचा गया था जिसमें वो बहुत ज्यादा सुन्दर लग रही थी काल ने अपने पंजे उठाकर अपने सिर पर रखकर उससे अपना फर सहलाने लगा इस समय वो टीनेज लड़के की तरह देख रहा था जिसे पहला पहला प्यार हो गया हो धहरिया सुल्दान राखा और करण जो रावी की क्यूट हरकत को देख रहे थे काल को देखकर उनके पास कहने के लिए कोई शर्द नहीं बचे थे रावी ने टाइगर्स के फोटो को बढ़ा करके काल को देखाया और कहा देखो क्या ये तुम्हें पसंद नहीं आई काल ने अपने दोनों पंजों से अपने चेहरे को ढ़का और नीचे सर करके बैठ गया रावी ने छोटा सा मूँ बनाकर अपना सिर उठाया और धहरिया से कहा क्या इसे ये पसंद नहीं है धहरिया ने रावी के जबी गालों को खीच कर कहा वो शर्मा गया है रावी की आँखे बड़ी-बड़ी हो गए उसने काल को देखा जिसका सिर लगभग जमीन में घुच चुका था और कहा क्या वो लशकर रहा है? सुल्तान ने कॉल रिसीव किया उससे बाहर आई और उसका चेहरा जिस पर थोड़ी नर्मी आ गई थी वापस सक्त हो गया वायू उटकर खड़ा हुआ और उसने वीरा को अपनी गोद में ले लिया ये सब इतनी चल्दी हुआ कि वीरा ने अपने आपको समालने के लिए अपने दोनों हाथ वायू के गले में डाल दिये थे वायू भूल गया था कि उसके साथ एक बच्ची है और उसने उससे जल्दी से अपनी गोद में उठा लिया वीरा को गोद में लेकर उसे बहुत अच्छा लग रहा था वीरा अपने आपको एक मस्क्यूलर और मस्बूत इंसान की गोदी में देखकर जो उसके पापा थे वो हैरान थी उसे अचानक से एक अजीब फीलिंग मैसूस हो रही थी उसे ऐसा लग रहा था उसके टमी में बहुत सारे बटरफलाइ उड रही है और उसके गाल थोड़े से जल रहे है रावी घूर कर वीरा को देख रही थी उसने अपने हाथों की मुठिया बना कर रखी थी तब ही उसकी नजर वीरा के गालू पर गई जो टमाटर चैसे लाल हो गए थे उसने जल्दी से अपना फोन बाहर निकाला और कैमरी को जूमिंग मूट पर सेट करके जल्दी से वायू और वीरा के काफी पास के चहरे की पिक्चर क्लिक कर ली और तेजी से अपना फोन वापस रख लिया धहर्या ने रावी के उस रियाक्शन को देख लिया था इसलिए वो जुकी और उसने रावी को अपनी गोद में उठा लिया और चल कर वायू के पास खड़ी हो गई करन और सुल्दान उस परिवार को देख रहे थे जो आज पूरा दिख रहा था सुल्दान ने भी चल्दी अपना फोन बाहर निकाला और उन सब की फोटो क्लिक कर ली वो उसे राजन शाही को बेचने वाला था वायू ने ऐसा महसूस किया कि वो एक अलग दुनिया में है दो प्यारी बेटियां और एक सुन्दर पत्नी उसके साथ खड़ी थी वो सच में उन दोनों लड़कियों को अपने साथ ही रख लेना चाहता था पर वो ऐसा नहीं कर सकता था ये सोचते हुए उसे बहुत ने राशा हो रही थी और उसकी बगड वीरा पर खस गए जिससे वीरा को थोड़ा दर्द हुआ और उसके मुह से चोटी सी चीक निकल गए जिससे वो होश में आ गई थी उसने घूर कर वायू को देखा और कहा मिस्टर वायू, पहले आपने मुझे अपनी गोध में बिठाया और अब आप मुझे गोधी में ले चुके हैं क्या अब आप मुझे अडॉप्ट करना चाहते हैं? उसके शब्द बहुत ज्यादा कठोर थे जैसे कोई पत्थर मार रहा हूँ वायू ने तुरंद उसे नीचे उतार दिया उसे बहुत शर्मिन्द की मैसूस हो रही थी धैर्या ने रावी को गालों को खीचा और गाप अब आप भी नीचे उतर जाईए रावी ने हां में गर्दन हिलाई और नीचे उतर गई वीरा काफी तेजी से आगे बढ़ रही थी उन सब को सिर्फ दुख देगा पर वो करना उसके लिए जरूरी भी था वायू के कैबिन से करन भी जा चुका था और अब वहां सिर्फ धैर्या और वायू ही बच्चे थे धैर्या नोटिस कर रही थी कि वायू कबसे दर्वाजे की तरफ देख रहा है और उसका चेहरा थोड़ा मायूस है उसने आगे भढ़कर वायू को गले लगाया और गहा आप उदास क्यों है? वायू ने अपने दोनों हाथ धैर्या की बीट पर रखे और उसे मस्बूती से अपने सीने से लगा कर गहा काश ऐसा होता कि हमारे पास भी उन दोनों के जैसी बेटियां होती आज इस मिटिंग ने मुझे एक परिवार की एहमियत बता दी है मुझे बहुत बुरा लग रहा है कि मैं तुम्हें वो नहीं दे सकता तुम्हारी भी इच्छा होगी ना कि उन प्यारी सी लड़कियों जैसी तुम्हारी भी कोई बेटी हो जो तुम्हें ममा कहे और मुझे पापा धैरिया वायू की शर्ट को अपनी मुट्टी में भीचते जा रही थी उसे डर था कि वायू के कही शब्द उसे सच कहने पर मजबूर ना करते और अब उसे ऐसा लग रहा था कि ज्यादा समय तक वो इस बात को नहीं चुपा पाएगी उसने खुद से कहा है वायू आपके भी दो बेटिया हैं हम आपको उन से मिलाना चाते हैं जिस तरह आपने उस लड़की को गोद में उठाया हुआ था हम चाते हैं कि आप अपनी बेटियों को भी इसी तरह गोद में उठाए हमारी बेटियां हमेशा एक पिता के प्यार के लिए तरस्ती हैं और हमारी मजबूरियां अभी उन्हें वो पाने नहीं दे रही बस कुछ समय की बात है वायू फिर हमारा भी परिवार पूरा होका जिस तरह हम चारों साथ थे उसी तरह हमारी बेटियां आप और हम एक साथ होंगे वायू ने महसूस किया कि धहरिया उसकी बातों से बुरा फील कर रही थी और उसने उसके मूर को बदलने के लिए उसका चेहर अपने हाथों मे लिया और कहा वैसे मेरा पैट मुझे छोड़कर तुम तीनों के पास ही बैठा हुआ था लगता है वो मुझसे बहुत नाराज है बेहरिया ने कहा काल ने आपकी तरफ एक बार भी नहीं देखा और देखे जरा आरवी के जाते ही वो भी राखा के साथ यहां से चला गया वैयू ने कहा देखो सब मुझे छोड़ रहे हैं मैं बहुत उदास हूँ बहरिया ने परिशान होकर कहा आप उदास क्यों हो रहे हैं हम है ना आपके साथ वायू ने उसकी कमर में हाठ डाल कर उसे अपनी दरफ खीच और कहा मैं खुश हो जाऊंगा अगर तुम मुझे एक अच्छी सी किस दोगी बहरिया ने खुच से कहा यह आथमी हमेशा कुछ ना कुछ करके मुझसे किस मांगता ही रहता है वो अपनी करदन ना में हिलाने ही उसने कहा तुम दोनों कौन हो तुम क्या दोनों रावी और वीरा की फ्रेंड हो दोनों लड़की उने से रुठाया उन दोनों की आँखे बहुत ज्यादा ठंडी थी जिसे देखकर अहाना को अचानक से कपकपी मैसूस होने लगी वीरा ने कहा अहाना मौसी हट जाईए अ सुल्टान अहाना को देख रहा था, जो स्टेचू की तरह खड़ी थी, उसने कहा मैम, सुल्टान की अवाज सुनकर अहाना होश में आई, उसने कहा हाँ, सुल्टान ने कुछ फाइल्स, लैप्टॉप और एक छोटा सा बॉक्स जुसमें पेन ड्राइव रखी थी आहना को देते हुए कहा ये जादा समान क्या आप आरवी मैम को दे सकती हैं, असल में उन दोनों का मूर थोड़ा खराब है और वो किसी से मिला नहीं चाहती, हम सब चलते हैं तबी आहना ने ध्यान दिया कि वहां खड़ा सुल्तान, अकेला इंसान नहीं था, पीछे कई सारे बिनाभाव वाले लोग खड़े थे, जिन में से एक लड़की भी थी, उन कूल परसनालिटी वाले लोगों को देखकर आहना का मूँ बन गया, उसने सुल्तान से धीरे से क और वहां से रावी और वीरा बाहर निकले, उनका स्किन कलर वापस गूरा और गुला भी हो गया था, उनकी काली गहरी आखे, उनकी जील जैसी नीली आखों में बदल चुकी थी, मेक अप और लैंस जो उन्होंने लगाये थे, वो और गानिक और हामलेस थे, जिसे उनकी कम दोनों वैसे कैसे दिख रही थी, रावी ने कहा, हम पापा से मिलने गए थे, उसकी अवाज थोड़ी घुसे में थी, और ये कहते वक्त वो वीरा को गूर रही थी, अहाना का मुख खुला का खुला रह गया, उसने कहा, पापा, तब ही उसे म्यूजियम में हुई बातें और हाथसा याद आगया, उसे याद आया कि वायू राजवंच इन चोटी डेवल क्वीन्स का फादर है, ये यकीन करना उसके लिए बहुत मुश्किल था, अब उसको आदत हो चुकी थी, इससे पहले कि वो कुछ कहती, घर की डोर बेल बजी, अहाना ने दर्वाजा खुल ये ले special food बना रही हो, क्या तो मारी मम्मी भी वहाँ पर थी, रावी ने कहा, हाँ मीटिंग में ममा भी थी, तभी उसे कुछ याद आया, उसने थोड़ा गुसा करते होई वीरा से कहा, डी, काम का क्या हुआ, वीरा जू की सबजियां काट रही थी, उसने कहा, कल तक सब ख अच्छा, बार्बी डॉल दो, दोनों लड़कियों ने बिना किसी भाव के आहना को देखा, आहना को ऐसा लगा जैसे वो दोनों उसे बेफकूफ कह रही हूँ, उसने मूँ बना लिया और चुपचाब बैकी रही, तभी वीरा ने कुछ ऐसे शब्द कहें, जिससे आहना अहना पागल हो चुकी थी, उसने घुसे में मुख्या बनाई और कहा, धैरिया ने मुझसे जूट बोला, बीरा ने बिना किसी भाव के कहा, आपको ये प्राइम मिनिस्टर नहीं है, राजवंच कॉर्परेशन, ओफिस आवर्स खतम हो गए थे, और धैरिया कंपनी के बाहर जा रही थी, इससे पहले कि वो अपने लिए टेक्सी को रोप दी, एक सुन्दर सी कार उसके सामने आकर रोगी, धैरिया बिना किसी हिच के चाहट के उसमें जाकर बैठ गई, उसने दोनों की थोड़ी दिर पहले की किसी आदा गई, जो आदे घंटे से भी ज्यादा की थी, धैरिया को समय ऐसा लग रहा था जैसे वो मर जाएगी, पर उसका पती उसे छोड़ने को ही तयार नहीं था, वायू ने उसके चेहरे के एक्स्प्रेशन से देखे, जिससे उसे बह मैं दे दूँगा, धैरिया ने वायू को दूर धकेला और कहा, आपना बहुत बेश्रम होते जा रहे हैं, कौन कहेगा इतनी बड़ी कंपनी के मालिक है, वायू ने कार स्टार्ट की और कहा, इस समय मैं सिर्फ मेरी वाइफ का हस्पेंड हूँ, जो से उसके घर छोड़ने जा रहा है, धैरिया कार के बाहर शाम के नजारों को देख रही थी, स्ट्रीट लाइट की रोशनी में कई सारे लोग अपनी दुकान लगा कर बैठे थे, और कपल हातों में हाथ डाल कर घूम रहे थे, हलकी हलकी हवा चल रही थी और मौसम बहुत ज्यादा प्यारा था, व वो ले आएगा, उसे बता दो क्या चाहिए, ये कहकर वो अपना फोन निकालने वाला था कि धेरिया ने उसके हाथ पर हाथ रखा और कहा, नहीं हम खुद ले आएंगे, आप हमारा इंतजार करें, फिर वो बिना वायू की बात सुने कार से उतर गई, और सामने बनी दुका साफ नजर आ रहा था, एक जगा खड़े होकर उसने अपने दोनों हाथ में दो टॉइस पकड़े और खुद से का, फ्रोजन वाली डॉल लू या बार्बी वाली डॉल लू, उन्हें तो दोनों पसंद है, तभी उसे अपने पीछे से एक भारी आवास सुनाई दी, दोनों सोचने लगी, उसने कहा, हमारी फ्रेंड की बेटी का बहुत दे है, उसी को गिफ्ट देना है, वायू ने हां में गर्दन हलाई और कहा, तो तुम दो गिफ्ट क्यों ले रही हो, धैरिया ने कहा, एक देन अच्छा नहीं लगता ना, ये कहने के बाद उसे खुद के जवा सौल बिजनस इंटेलिजेंस की बुक ले ली, वीरा उसके कई बार मना करने पर भी ऐसी किताबे पढ़ती थी, इसलिए धेरिया ने उसके लिए वही बुक्स ले, वायू ने कहा, क्या तुम इने पढ़ोगी, धेरिया ने ना चाहते होए भी हां में गर्दन हला दी, खोड की हैंसम आदमी उसके पीछे उसके बैक्स को लेकर चल रहा था, और धेरिया आगे आगे चल रही थी, वायू को ये काम करने में बहुत मजा रहा था, धेरिया अपने उपर लोगों की जलती नजर महसूस कर सकती थी, इसलिए उसने अपने कदमों की रफ़तार बढ़ा दी हा में जवाब दिया, वायू मुस्कुराया और उसके माथे पर किस करते हुए का, पता नहीं आज नीन आएगी की नहीं, ये कहते हुए उसने धेरिया को छोड़ दिया, पर धेरिया अभी भी उसके चेहरे के सामने अपना चेहरा लेकर बैठी थी, और किसी कश्म कश्मे थ वायू ने अपनी नजरे उठा कर उसके चांद की रोशनी में दिख रहे सुंदर चेहरे को देखा और वो कुछ कहने ही वाला था कि धेरिया ने अपने छोटे-छोटे हाथ उसके गाल पर रखकर उसके होटों से अपने होटों को जोड़ दिया, वो सब इतना चल्दी अब धेरिया को अच्छे से पता चल गया था कि इसे कैसे करते हैं। उसकी छोटी सी जीब वायू के मुझ के अंदर थी और वो धीरे-धीरे उससे लोवर लिप को सक करने लगी थी। वायू के दिल की धड़कन भढ़ती जा रही थी। एहसास जो वो जी रहा था उसके लि पर वायू कुछ मजबूरिया हमें इस तरह साथ रहने नहीं दे सकती। हम जानते हैं आप अमारी बात का मान रखेंगे। यह आपके लिए भी मुश्किल है। वायू ने अपना हाथ उसके गालों पर रखा और कहा। ऐसा कुछ नहीं है। जब तक तुम खुश हो और मेरे कान पर बाइट करके कहा तो मिस्स राजवंच किस करना सीख चुकी है। जी कहते हुए वो उसकी गर्दन और कॉलबून पर किस करनी लगा था। वो किस इतनी हलकी थी जैसे कोई पंक उसके शरीर पर फिसल रहा ह। धहर्या की सांसे काफी तेज चल रही थी। कार में ऐसी चालू होने के बाद भी दोनों के शरीर से गर्मी निकल रही थी। धहर्या समझ नहीं पा रही थी कि हमेशा वायू के इस तरह नस्दीक आने से उसे इतनी गर्मी क्यों होती है। उसने धीरे से क्या वायू हमें खबराहट हो रही है। वायू ने अपना सिर उपर उठाया और प्यार से धहरिया के माथे पर आए पसीने को साफ करते हुएगा क्योंकि तुम मुझे चाहती हो हर तरह से मैं भी तुम्हें पाले ना चाहता हूँ तुम्हारी रूह से, जिस्म से, तुम्हारी धड़कन से और तुम्हारी सासों से भी वायू की ऐसी बाते सुनकर धहरिया का दिल तेजी से धड़क रहा था वो बिना पल के चपकाई वायू की नीली आखों में देख रही थी जिसमें सिर्फ उसके लिए प्यार था वायू ने जब धहरिया की नजरों को खुद पर इस तरह पाया तो उससे कंट्रोल नहीं हुआ और वो जुक कर दुबारा उसे किस करने लगा कुछ पल बाद उससे अलग होकर उसने उसके लाल हो चुके हुटू पर उंगलियां फिराते हुई कहा वैसे हमें आपको बहुत कुछ सिकाना है जब तक वो घर के अंदर नहीं चले गए उसके बाद उसने कार आगे बढ़ा दी थोड़ी देर बाद उसके बोडी कार की कार जो उससे थोड़ी दूरी पर चल रही थी उसके साथ चलने लगी घर में इंटर करते ही धेरिया को खानी की खुश्बू आई जो बहुत ज्यादा अच्छी थी वो तुरंद पहचान गई थी कि ये खाना उसकी बेटियां बना रही है वो जल्दी से अपने चपल को बदल कर किचिन की तरफ गई वहां का नजारात देखकर उसकी आखें नम हो गई एक हफ़ते जिस जीस को उसने सबसे ज्यादा मिस किया था वो उसकी बेटियां ही थी वो नहीं चांदी थी कि ऐसी कौन सी बात थी कि वो पिछले एक हफ़ते से उससे फोन और वीडियो कॉल पर बात नहीं कर रही थी यहां तक कि किसी तरह का मैसेज भी उसे नहीं मिल रहा था पर इस बात को याद करते होई कि आहना उनके साथ थी उसे चिंता कम हो रही थी पर दूर होने का दर्ध कितना स्यादा होता है वो तो वही समझ सकता है जिससे उसका प्यार दूर हो जाए रावी और वीरा ने एक साथ सर उठाया और अपने सामने खड़ी अपनी मम्मी को देखा जिनकी आखों में आसू थे दोनों जल्दी स्टूल से उतरी और धहर्या के सामने खड़ी हो गई धहर्या ने गुटनों के बल बैटकर उन्हें जोर से गले लगा लिया उसकी आँखोसे लगाता रासू बह रहे थे रावी और वीरा ने भी उसे टाइट हग कर लिया था बले ही वो दोपेर से लेकर शाम तक उसके साथ ही थी पर तब वो दोनों उन्हें ममा नहीं कह सकती थी और ना ही इतने हग से उसे गले लगा सकती थी दोनों ने अपना एक एक हाथ बढ़ा कर उसकी आँखों से आसो पहुँचे धेरिया ने गुस्से वाला चहरा बनाया और कहा हम आप दोनों से बात नहीं करेंगे आपने हमें एक हफ़ते से फोन क्यों नहीं किया क्या आप दोनों हमें भूल गई थी इस बात का जवाब उन दोनों के ही बास नहीं था वो दोनों कैनेड़ और उस्ट्रेलिया में थी अगर वो वहाँ से धेरिया को फोन करती तो उसे पता चल जाता कि उन्होंने इंटरनाशनल कॉल किया है आजकल फोन काफी एडवांस हो चुके हैं और लोग आसानी अच्छा ठीक है अब आप नाटक मत करिए चलिए हमें बताइए आप सबने वहाँ क्या क्या किया हमें भी इंटर की बहुत याद आती है पर काम के कारण जा नहीं सकते प्रतिभा दादी कैसी है इससे पहले कि वे दूनों अपना कोई नकली जवाब देते पीचे से आहाना की आवाज आई हम उनसे मिलते तभी तो कुछ बताते दोनों लड़कियां घूर कर आहाना को देखने लगी आहाना हडबड़ा गई और उसने कहा मतलब मेरा मतलब है कि मासी घर पर नहीं है वो एक बॉक्सिंग टूनाम एंटरेंड करने इंदोर से बाहर गई थी धेरिया ने खड़े ओकर अहाना को गले लगाया और कहा आप कैसी है अहाना ने उसकी पीट पर हाथ रखे और कहा मैं ठीक हूँ वैसे तुम भी काफी ठीक लग रही हो और तुम्हारे होट और गाल इतने लालकियों है यहे बात उसने धीरे से धेरिया के कान में गही धी जिसे वो दोनों नहीं सुन पाई थी पर जैसे ही धेरिया के कानों में ये बात पड़ी उसका शरीर कापने लगा उसने हक लाते हुई का वो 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 बाहर गर्मी है ना अहाना ने उसे ऐसे देखा जैसे कह रही हो हाँ बेटा मुझे भी पता है कि कौन सी गर्मी थी बाहर उसने खिड़की से देख लिया था कि वायू धहरिया को घर छोड़ने आया था और कार काफी देर तक बाहर थी इसे पहले कि धहरिया कुछ कह दी उसे वीरा की आवास आई उसने का ममा जाए फ्रेश होकर आईए धहरिया ने जल्दी से हा में गर्दन हिलाई और तेजी से अपने कमरे की तरफ चली गई वो अहाना को फेस नहीं करना चाहती थी उसे पहले ही उस बात से बुरा लग रहा था कि उसने अपनी दीदी से इतनी बड़ी बात चुपा रखी है धहरिया के वहाँ से जानी के बाद वीरा ने घूर कर अहाना को देख और कहा मैं सिर्फ आप से यहीं कहूंगी ममा से इस बार में कोई बात ना करे उसके शब्द बहुत धीमे मगर खतरनाक थे अहाना वीरा से बहुत डरती थी इसलिए उसने देरी ना करते हुए अपनी गर्दन तेजी से हां में हिलाई रावी साइन में खड़ी हुई मुह बना कर उसे देख रही थी वीरा कबसे रावी को नोटिस कर रही थी और उसके इस तरह के बरताव को देखकर वो परिशान हो गई थी उसने कहा मुझे बताओ तो मुझे ऐसे क्यों देख रही हो अब रावी से भी सबर नहीं हो रहा था उसने अपने दोनों हाथ अपनी कमर पर रखे और गा एले तो आपने मुझसे जूट कहा कि पापा ने दूसरी शादी कर ली है और दूसरा आज जब हम मीटिंग के लिए गए तो आप वो थी जो पापा की गोध में बैठी थी और आप ही वो थी जिसे पापा नी गोधी में उठाया था प्लान तो मेरा था ना उनसे मिलने जाने का मुझे भी उनकी गोधी में जाना था वो इस समय एक छोटे से जिद्धी बच्चे की तरह दिख रही थी वैसे भी वो थी तो छोटी बच्चे ही रावी की बात सुनकर वीरा को वह सब दुबार आयाद आ गया था और उसके चेहरे पर अजीब सा एक भाफ बन गया था उसने खानी को बाहर ले जाते हुए का इस पाल में कोई बात नहीं होगी यह कहते हुए वो वहाँ से बाहर चली गई अहाना ने जुक कर रावी से कहा क्या तुम्हारे पापा ने वीरा को गोदी में उठाया था जली पता उसका फेस तब कैसा दिख रहा था रावी थोड़ी चिड़ी हुई जरूर थी पर अहाना की बात सुनकर वो एकसाइटेड हो गई थी उसने कहा अखो से खाने को देख रही थी वीरा ने उसकी प्लेट में खाना सर्फ करते हुई गहा यह सिर्फ डिखने के लिए नहीं है जैसे ही धेरिया ने खाने की फर्स्ट बाइट खाई वो अपने मूँ से आवास निकालते हुई भूली हमने सच में आप दोनों के हाथ के खाने को बहुत मिस किया था रावी ने मूँ बना कर गा सच में ममा आपने सिर्फ हमारे हाथ के खाने को मिस किया हमें नहीं बहरिया ने अपने हाथ से रावी को खाना खिलाते हुए गहा ऐसे कैसे अगर हम आपको मिस नहीं करते तो आपके हाथ के खाने को कैसे करते लड़की उने हसी खुशी अपने डिनर को खतम किया डिनर करते समय धेरिया लगातार उन तीनों से सवाल पूछे जा रही थी और वो लोग अपने जूटे बनाए हुए जवाबों को उसे सुना रहे थे भले ही उने जूट कहने में अच्छा नहीं लग रहा था पर यह उनकी मजबूरी थी धेरिया का घर रावी और वीरा ठक गए थे इसलिए वो अपने कमरे में जा चुके थे धेरिया इस वक्त अहाना के कमरे में बैठी थी अहाना उसे सीरियस लोग के साथ देख रही थी जैसे वो उसके कुछ कहने का इंतजार कर रही हो धेरिया ने गहरी सांस ली और कहा दीदी हमें आपको कुछ बताना है हमने उन्हें ढून लिया अहाना ने कहा तुमने किसे डून लिया धेरिया घबराते होई कहा रावी और वीरा के पापा को अहाना ने हैरान होने का नाटा करते होई कहा क्या तुमें किसे पता चला और वो कौन है धेरिया ने कहा हम जिस कंपनी में काम करते हैं वो वहां के बॉस वायू राजवन्च है और हमने उनसे शादी कर लिया भले ही यह बात अहाना वीरा और रावी के मूँ से सुनी थी पर इसी बात को धैरिया के मूँ से सुनकर उसे गुस्सा ज्यादा आ रहा था उसने घूर कर धैरिया को देखा और का अच्छा मैं जानना चाहती हूँ यह सब तुमने कब किया अहाना का घुस्सा देखकर धैरिया थोड़ा डर गई थी उसने कह इस बात को दो महीने से स्यादा हो गए है अहाना ने कह सच में तुमने बता दिया हमारा कोई ब्लड रिलेशन नहीं है तब ही तो तुमने इतने समय से बात मुझसे चुपा कर रखी थी धैरिया ने अहाना के दोनों हाथ पकड़े और गा ऐसा नहीं है अहाना दीदी हम आपको बताना चाहते थे पर पहले हम उस शादी को नहीं मानते थे क्योंकि उस समय वो करना हमारे लिए मजबूरी थी पर जैसे जैसे हमने वायू के साथ समय बताया हमें पता चला कि वो हमसे प्यार करते हैं आप जानती है वो हमें पिछले साथ सालों से डून रहे हैं पहले हम इसलिए मना कर रहे थे क्योंकि हम नहीं जानते थे कि रावी और वीरा के पिता कौन है और ये केना बहुत मुश्किल था कि क्या वायू उन दोनों को अपना लेते यही सब सोचते हुए हमने हमेशा वायू को इंकार किया पर जब हमने उस बात को जानने की कोशिश की आखिर कौन हमारे बेटियों का पिता है तब मुझे पता चला कि वो वायू ही है उस समय हमारे मन में चल रही कश्मकश खतम हो गई थी और धीरे धीरे हमने वायू की प्यार को एक्सेप्ट कर लिया अहाना को मुझे धेरिया की बाते सुनकर खुला का खुला रहे गया था उसने नहीं सोचा था कि सच इतना complicated होगा और उसके बाद धेरिया ने जो शब्द कहे उसे सुनकर अहाना बुरी तरह हिल गई थी धेरिया ने कहा हमें पता चल गया है हमें दिल की बिमारी है अहाना ने डरते होए धहरिया को देखा और गा मैं तुमसे जूट नहीं कहना चाहती थी पर तुम्हें स्ट्रेस देने के लिए मना किया गया है धहरिया ने जूटी मुस्कुराहट बनाते होए गा हम जानते हैं दीदी आपने ये सब हमारे लिए ही किया था पर इसका क्या फाइदा हम जानते हैं कि हमारा अगले महीने ऑपरेशन होगा हमने डॉक्टर सिधार्थ से भी बात की है और हम अपना इलाज भी अच्छे से करवा रहे हैं पर हमें रावी और वीरा से बात करने है उन्हें उनके पिता से मिलाना है ताकि वो दोनों ने अच्छे से उन्हें जान सके अहाना ने जोर से धहरिया के हाथों को दबाया और कहा तुम क्या सोच रही हो धहरिया ने अपना सिर उपर किया और कहा वहीं जो आपके दिमाग में है, आप भी अच्छे से जानती हैं कि वो अपरेशन बहुत कटिन है और हमारे बचने के चांसेस हैं सिर्फ 50% अहाना खड़ी हुई और इसने कहा, तुम ऐसा कैसे सोच सकती हो, वो लड़किया तुमसे इतना प्यार करती है और तुम ये सोच रही हो, कि तुम्हारे मरने के बाद उनका पिता उनका क्याल रखे पर कैसे, उतो जानता ही नहीं, वह दोनों कौन है तुम ये सही नहीं कर रही हो, अगर तुम उन दोनों पर बाप बेटी के रिष्टे बनाने का जबरदस्ती दबाव बनाओगी तुम उनके मेंटल हेल्थ पर बहुत असर पड़ेगा धैरिया, समझो, डॉक्टर से धार्थ बहुत अच्छे डॉक्टर है, वो तुमें कुछ नहीं होने देंगे, तुम पूरी तरह ठीक हो जाओगी धैरिया ने कुछ नहीं कहा और वो चुपचा वहां से चली गई, रावी और वीरा का कमरा, कमरा पूरी तरह शांत था, और छोटी परचाईया एक दूसरे को गले लगाकर बैट पर बैठी हुई थी, थोड़ी थोड़ी देर में रावी की सिस्कियों की आवाज आ रही थी वीरा रावी के सिर पर हाथ फिर रही थी, रावी ने कहा, क्यों ममा को पता चल गया और वो ऐसा क्यों कह रही है, क्यों नहीं रहेगी? दि, दि, आपनी कहा था ना, डॉक्टर से धार तुछ सब ठीक कर देंगे, ममा हमें चुड़कर नहीं जा सकती। वीरा बिना किसी भाव के रावी के पीट और सिरकों से ला रही थी जिससे वो शांत हो सके उसकी छोटी बहन बुरी तरह काप रही थी इस समय वीरा के दिल की धड़कन में बहुत तेज थी जिसमें अपनी मम्मी को खोने का डर वो मैसूस कर सकती थी उसका हमेशा सकत डिखने वाला चेहरा इस समय थोड़ा मुर्चाया हुआ था दोनों ही लड़कियों ने कमरे के बाहर खड़े होकर अपनी मम्मी और अहाना मासी की बातों को सुन लिया था और उसके बाद तुरंद वो अपने कमरे में आ गई थी वीरा ने कहा मैंने कहा ना ममा ममा को कुछ नहीं होगा अगर हम इस तरह बेहेव करेंगे तो वो ठीक कैसे होंगी हमने प्रॉमिस किया था ना एक दूसरे से कि हम उन्हें कुछ नहीं होने देंगे रावी ने अपना आसू से भरा चेहरा उपर किया उसकी नाग बहुत ज्यादा लाल हो गई थी और उसने कहा हाँ हम उन्हें कुछ नहीं होने देंगे वीरा ने रावी को बेट पर लिटाए और धीरे धीरे उसका सिर सहलाने लगी ये कहना गलत नहीं होगा कि वो रावी के लिए उसकी मा जैसी ही थी